Good evening friends, myself doctor Shilpi Jaiswal. आज हम लोग इस वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो यूजीसी नेट का जो फर्स्ट पेपर है, जिसको कि आप सीबीएसई नेट के नाम से भी जानते हैं, किस तरीके से हम उसका फर्स्ट पेपर जो है वो हम क्रैक कर सकें, उसमें हम क्वालिफाई कर सकें। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि यूजीसी नेट होता क्या है, किस तरीके से इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, कैसा एग्ज़ाम होता है, कित, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने पेपर्स होंगे, कौन-कौन से बुक्स जो हैं उसको पढ़ने से आपको लाभ होगा, ये सारी बातों को हम इस वीडियो में कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो ये नेट क्या होता है, यूजीसी नेट अगर आप निकाल लेंगे तो उससे क्या फ़ायदा होगा। तो ये यूजीसी नेट या जो राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये क्या है, ये भारत का एक राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा है, एक क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है। ये आपका, ये इस एग्ज़ाम में कौन बैठ सकते हैं, जितने भी पीजी किए हुए स्टूडेंट हैं वो इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। और इस एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई करने से क्या होगा, आप किसी विश्वविद्यालय में, किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में आप जो है as a assistant professor appoint हो सकते हैं, पहला। और दूसरा कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पीएचडी करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो यूजीसी नेट करने से बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपका पढ़ाने का सपना है तो आप यूजीसी नेट आपको क्वालिफाई करना होगा और इसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन वो यही है कि आपका पीजी किसी सब्जेक्ट में होना चाहिए। अब यहाँ पर ये है कि यूजीसी नेट ने किन कौन कौन से पीजी सब्जेक्ट से कंडक्ट कराता है ये एग्ज़ाम, तो या आप यूजीसी नेट की साइट पर W W dot U G C dot A C dot in पर आप जाकर ये देख सकते हैं कि यूजीसी ने जो पीजी के जो 90 से अधिक सब्जेक्ट्स को आ, अपने नेट के एग्ज़ाम में इंक्लूड किया है कि यानी 90 विषय में 90 सब्जेक्ट में आप जो हैं पीजी सॉरी नेट का एग्ज़ाम जो है वो दे सकते हैं। इसके बारे में आप उसके साइट पे डिटेल्स में देख सकते हैं। तो यूजीसी नेट जो है आ, इसका जो एग्ज़ाम है वो हर छः महीने पर होता है। फ़िलहाल कोरोना की वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हो गया, थोड़ा एग्ज़ाम डिले हो जा रहा है, लेकिन अनिवार्यता ये जो है कि हर सिक्स मंथ पे एक सा एग्ज़ाम होता है। और अगर आप इस एग्ज़ाम में अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। तो यहाँ पर पहले हम लोग बात करेंगे कि नेट और जेआरएफ में क्या अंतर है। तो यहाँ पर जो नेट और जेआरएफ, आप जब एग्ज़ाम जब इस बैठेंगे और आपकी एज जो है वो 28 से 30 साल के नीचे है, मतलब 30 इयर्स के अगर आप बिलो हैं, आपकी उम्र जो है 30 साल से कम है, तो आप वहाँ पर ऑप्शन में लगाएंगे कि नेट और जेआरएफ आप दोनों के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं। अब इन दोनों में क्या अंतर है, तो इसमें ये अंतर है कि जैसे कि कोई एग्ज़ाम में बैठता है और वो क्वालिफाई करता है तो यहाँ पर उस एग्ज़ाम, नेट के एग्ज़ाम के बाद मेरिट लिस्ट बनती है। तो जेआरएफ की मेरिट थोड़ी हाई होती है और जो नेट की जो मेरिट होती है वो थोड़ी कम होती है। तो जो जेआरएफ बन जा क्वालिफाई करते हैं उनको नेट की भी डिग्री मिलती है और अगर जेआरएफ अगर आप क्वालिफाई हैं तो आपको दो साल के अंदर किसी यूनिवर्सिटी में पीएचडी में एडमिशन लेना ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पर जो जेआरएफ जिनको मिलता है यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप, उनको यूजीसी की तरफ से फेलोशिप मिलती है लगभग thirty two thirty five thousand के के पास। लेकिन जो नेट होते हैं वो भी एलिजिबल है अस्सिटेंट प्रोफेसर बनने के लिए, वो भी एलिजिबल हैं किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में पीएचडी करने के लिए, लेकिन उनको जो है वो फेलोशिप नहीं दी जाती है। यानी जेआरएफ को फेलोशिप दी, दी जाती है और नेट क्वालिफाइड को कोई स्कॉलरशिप नहीं दी जाती है। लेकिन अगर नेट क्वालिफाइड आप हैं और किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आप पीएचडी कर रहे हैं तो वो पर्टिकुलर सेंट्रल यूनिवर्सिटी अपनी तरफ से कोई जो फेलोशिप है वो देता है। जैसे बीएचयू में नेट क्वालिफाइड को फेलोशिप दी जाती है। तो यहाँ पर हम लोग ये बात करेंगे कि पेपर कैसे होगा। तो यूजीसी नेट में दो पेपर आते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो है वो कॉमन पेपर है, वो सारे जितने भी सब्जेक्ट के जितने भी सब्जेक्ट के जो पीजी किए हुए स्टूडेंट इस एग्ज़ाम में बैठेंगे वो सारे पेपर वन को देंगे, वो कॉमन है। और जो पेपर टू है वो आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पेपर वन के ही बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से बुक्स जो हैं वो आपको फ़ायदा करेंगी। तो पेपर टू जो है वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है, जिसमें कि टू हंड्रेड मार्क्स के दो सौ नंबर के मार्क्स का होगा पूरा टोटल, और हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे। हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन कंपलसरी है और यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो हम लोग पेपर वन के बारे में बात करेंगे। तो पेपर वन जो है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें इसके फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे और सारे क्वेश्चंस जो हैं वो अनिवार्य हैं, सारे क्वेश्चंस जो हैं वो कंपलसरी हैं और कोई भी निगेटिव मार्किंग फ़िलहाल नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे कि यूजीसी नेट का जो फर्स्ट पेपर है उसका सिलेबस क्या है। आ, पेपर टू आपके सब्जेक्ट का है और जो पेपर वन है वो कॉमन है। तो आपको आ, जो यूजीसी की जो वेबसाइट है उस पर आपको पेपर वन और पेपर टू उसका हिंदी और इंग्लिश दोनों में जो सिलेबस है वो ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। यानी आप हिंदी माध्यम के स्टूडेंट हैं तो आप अपना सिलेबस जो हिंदी में और इंग्लिश के हैं तो इंग्लिश में आप अपना यूजीसी नेट की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ हम ये देख रहे हैं कि जो पेपर वन है उसका सिलेबस क्या है। ये है journal paper on teaching and research aptitude. और पेपर वन में जो है वो किस तरीके से सिलेबस है, इसमें क्या-क्या चीज़ें आएंगी, हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। यूनिट वन जो है वो टीचिंग एप्टीट्यूड है।
कि किस तरीके से आ, कि टीचिंग एप्टीट्यूड के संदर्भ में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर किया गया है, ये आपके स्क्रीन पर है। और इससे जो रिलेटेड जो important बुक्स है हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो यूनिट वन में टीचिंग एप्टीट्यूड के बारे में ये सारी चीज़ें हैं कि इन इन टॉपिक से टीचिंग एप्टीट्यूड पर क्वेश्चंस आएंगे। फिर यूनिट टू जो है वह है रिसर्च एप्टीट्यूड, यानी कि जो जो शोध जो प्रवृत्ति है उसके बारे में आपका क्वेश्चन आएगा कि शोध क्या है, शोध की प्रवृत्तियाँ क्या हैं, किस तरीके से शोध किया जाता है, किस तरीके से उसके स्टेप्स हैं, थीसिस के बारे में, ये सारी चीज़ें। फिर यूनिट थ्री जो है वो कंप्रीहेंशन यानी कि बोध है। इसमें एक आप पैराग्राफ दिया जाएगा और कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे कि जो उस पैराग्राफ से रिलेटेड होंगे, आपको वहाँ पर वो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। यूनिट फोर जो है वो कम्युनिकेशन है, वो संचार है, संप्रेषण है और यहाँ पर कम्युनिकेशन से रिलेटेड इन इन टॉपिक पर क्वेश्चन यूजीसी नेट के फर्स्ट पेपर में आएंगे। यूनिट फाइव जो है वो कुछ मैथ्स के क्वेश्चन है, रीजनिंग के क्वेश्चन है कि रीजनिंग के बारे में यहाँ पर पूछा जाएगा, मैथ्स के कुछ क्वेश्चन दिए रहेंगे। यूनिट सिक्स जो है वो लॉजिकल रीजनिंग है, यहाँ पर कुछ युक्तियुक्त तर्क है जिसके बारे में यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आएंगे। यूनिट सेवन जो है वो डेटा इंटरप्रिटेशन है कि आंकड़ों की व्याख्या करना, सोर्सेज क्या है, आंकड़ों का स्रोत क्या है, उसकी प्राप्ति कैसे होती है, इसका वर्गीकरण क्या है, bar chart, pie chart, table chart, ये सारे चीज़ों के संदर्भ में क्वेश्चंस आएंगे। यूनिट जो एट है वो है आई सी टी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, और इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं। ईमेल ईमेल के बारे में और इंटरनेट से संबंधित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बारे में कुछ बेसिक जो नॉलेज है वो पूछा जाता है। तो इसका सिलेबस ये रहा। यूनिट जो नाइन है वो है पीपल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट, यानी कि लोग, विकास और पर्यावरण। पर्यावरण से संबंधित, इन्वायरमेंट से संबंधित यहाँ पर आ, कुछ क्वेश्चन आएंगे कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड आ, कुछ अगर लॉ बने हैं, national, international, air pollution, water pollution, यहाँ पर किस तरीके से हैं, कौन-कौन से लॉ बने हैं, वो सारे क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर आएंगे कि क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस जो समझौता है, वो सारे क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर इससे रिलेट करते हैं।
और अगर आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं तो इन्वायरमेंट तो हम लोग पढ़ते ही हैं, तो यहाँ पर हमारे लिए ये प्लस पॉइंट है कि ये हमारा वैसे भी तैयार हो जाता है जब हम पॉलिटिकल साइंस का पेपर पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ये हमारे लिए थोड़ा ईजिली अवेलेबल भी हो जाता है, हमारा थोड़ा कमांड हो जाता है। और यूनिट जो टेन है वह है हायर एजुकेशन सिस्टम, यानी कि उच्च शिक्षा प्रणाली। यहाँ पर एजुकेशन के बारे में और गवर्नमेंट गवर्नेंस के बारे में, प्रशासन के बारे में ये सारे क्वेश्चंस इस पर आएंगे। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा और यहाँ पर यहाँ पे जितने भी यूनिट दिए गए हैं, टेन यूनिट्स हैं, टेन यूनिट से कम से कम पाँच, हर एक यूनिट से पाँच क्वेश्चंस जो हैं वो आने आएगा ही, यानी हर यूनिट से पाँच क्वेश्चंस आएंगे। अब हम लोग इसके बाद अब हम लोग यहाँ पे ये डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से बुक जो हैं आप पढ़ेंगे जिससे आपका पेपर वन जो है वो अच्छे से तैयार हो सकेगा। तो यहाँ आपके स्क्रीन पे यूजीसी नेट का या एनटीए नेट का फर्स्ट पेपर की एक बुक है जिसके राइटर हैं के वी एस मदान। ये काफ़ी अच्छी बुक है इस समय और आप इसे, इसकी मदद से अपना जो फर्स्ट पेपर है उस पर कमांड कर सकते हैं। तो हर जितने भी बुक्स हम यहाँ बताएंगे उसमें सिलेबस जो है वो हिंदी में लिखा हुआ है। तो ये जो मदान की बुक है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों एडिशन में आती है। एक और बुक है ट्रू मैन सीरीज़ की, ये भी आपके पेपर वन के लिए है, शिक्षण और शोध अभिवृत्ति के, यानी कि ये जो फर्स्ट पेपर है वो अनिवार्य है, आप जानते हैं। तीसरा एक है दृष्टि का यूजीसी नेट का नेट जेआरएफ स्लेट। स्लेट ये होता है कि किसी किसी राज्य में होता है, तो फिलहाल यूपी में नहीं है। तो नेट और जो जेआरएफ है वो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट है और आप भारत में कहीं में भी जो है अस्सिटेंट प्रोफेसर बन सकते हैं या भारत में किसी भी यूनिवर्सिटी से आप पीएचडी कर सकते हैं। नेक्स्ट एक बुक है वो है साहित्य प्रतियोगिता साहित्य की, ये भी अच्छी बुक है और यहाँ पर ये इसमें जो है पिछले जो प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं वो इसमें दिया हुआ है आंसर के साथ। नेक्स्ट ये के वी एस मदान की ये इंग्लिश एडिशन है और नेक्स्ट जो है वो आर गुप्ता की जो है वो UGC NET paper one. Next है ये है आपका उपकार की बुक है इंग्लिश एडिशन में, ये अरिहंत की बुक है, ये भी फर्स्ट पेपर के लिए अच्छी बुक है। और आपको किसी भी एग्ज़ाम में बैठने से पहले पहले ये देखना होगा कि प्रीवियस ईयर में किस तरीके से क्वेश्चन आए हैं। अगर आप डायरेक्ट बैठ बैठेंगे कि बुक से पढ़ेंगे वो तो ठीक है, लेकिन आपको ये आइडिया होना चाहिए कि लास्ट ईयर तक पिछले दस साल या बारह साल में किस तरीके से क्वेश्चन जो है ये यूजीसी नेट के फर्स्ट पेपर में आए हैं। तो यहाँ पर ये बुक जो है वो आपकी हेल्प करेगी। तो यहाँ पर ये है, इस बुक में दिया हुआ है कि सॉल्व पेपर, यानी कि यहाँ पर यहाँ पे ईयर दिया हुआ है कि किस ईयर में कौन-कौन से पेपर को इस बुक में इंक्लूड किया गया है। यानी प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ने से आपको एक तो कॉन्फिडेंस आएगा, अगर वो क्वेश्चन रिपीट करता है तो आपका बिल्कुल सही होने के अधिक चांस हैं अगर आपने सही से स्टडी किया है तो। प्रीवियस ईयर का पेपर जो पढ़ना वो काफ़ी ज़रूरी है, ताकि आप एक आइडिया लग जाए कि आप ठीक से आपकी जो तैयारी है वो सही दिशा में जा रही है कि नहीं और किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, ये एक आइडिया हो जाएगा। नेक्स्ट यूथ कंपटीशन का ही है और इसमें भी सॉल्व पेपर दिया हुआ है। ये घटना चक्र का बुक है, घटना चक्र भी काफ़ी ऑथेंटिक बुक मानी जाती है। इसमें भी जो है वो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं। इसमें आप देख देख सकते हैं साफ साफ कि कुल बत्तीस प्रश्न पत्र हैं। आप जब भी लेंगे तो नया एडिशन ही लीजिएगा, जो भी सॉल्व पेपर आप लेंगे तो कोई भी आप लेंगे तो हमेशा नया एडिशन ही लीजिएगा। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई आपका डाउट है या आप कुछ पूछना चाहते हैं, आपके कुछ सुझाव हैं कि इस टॉपिक पे वीडियो बने या कुछ भी जो आपके मन में हो, आप जो है इस कमेंट में लिख सकते हैं। Thank you.